Hello parents, welcome back to my channel baby and mom lifestyle. Friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके बच्चे के कान में फोड़े या फुंसी हो जाए तो उसको जल्दी कैसे ठीक किया जाए। बट उससे पहले आपको मैं बता देती हूँ कि ये फुंसी आखिरकार होती कैसे हैं। बच्चे के कान में गंदगी या फिर मैल जमा रह जाता है ना, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम बच्चे को आने लगती है। बच्चे को ही नहीं, बड़े को भी ये प्रॉब्लम हो जाती है जब कान में गंदगी वगैरह रहती है। तो कान को अच्छे से साफ़ करते रहें और बच्चे छोटे होते हैं तो उनके कान के पीछे भी साफ़ करना ना भूलें, क्योंकि कान के पीछे अगर गंदगी वगैरह हो जाएगी ना तो कान पीछे से कट भी जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। आपको घरेलू तरीके बताते हैं जिससे बच्चे की कान की फुंसी जल्दी ठीक हो सके। फर्स्ट है, आपको क्या करना है, मस्टर्ड ऑयल लेना है, यानी कि सरसों का तेल। उसको गर्म करने के लिए रखना है और लेनी है छः सात लहसुन की कलियाँ। उनको कट करके और फिर मस्टर्ड ऑयल में डाल दें जो गर्म हो रहा है। जब तक लहसुन काला ना हो जाए तब तक इसको अच्छे से पकने दें और इसके बाद में इसको निकाल दें। बस इसको एयर ड्रॉप में भर लें किसी, या फिर आप ऐसे ही रख लें और इसको सिर्फ दो बूंद या फिर एक ही बूंद, बच्चा ज़्यादा छोटा है तो एक ही बूंद आप अपने बच्चे के कान में डालें और बस उसकी फुंसी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट आपको क्या करना है, सरसों का तेल लेना है और उसमें हल्दी मिक्स कर लेनी है। ध्यान रखें सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसके बाद में उसको फ्लेम को गैप बंद कर दें, इसके बाद में ही हल्दी मिक्स करें, नहीं तो हल्दी जल जाएगी। और इसको भी छान के अलग कर लें और एक ड्रॉप ही इसको डालनी है। तो ये दो उपाय थे जिससे बच्चे की फुंसी जो है बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। अब मैं आपको बताती हूँ कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। घरेलू उपाय बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए जब बच्चे के कान में पीक वाली फुंसी हो, यानी कि जिस फुंसी में पस भरा रहता है, अगर ऐसी फुंसी आप अपने बच्चे के कान में देख रहे हैं तो आपको बिल्कुल देर नहीं करनी चाहिए। ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर ऐसी मेडिसिन आपके बच्चे को देंगे जिससे ये फुंसी दो से तीन दिन में ही सूख जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.